दिल्ली सारह एक बड़ी खबर के साथ जहां ट्रांस्पोर्टर्स के हर्ताल को लेकर बैठक हुई है All India Motor Transport Congress के प्रतिनिद्यों की बैठक ग्री मंत्राले में चल रही है ग्री सचिप के साथ ट्रांस्पोर्ट Congress बैठक कर रही है All India Motor Transport का बड़ा बयान आया है और कहा कि हमने तो किया ही नहीं हर्ताल का बढ़ान बड़ी खबर ग्री मंत्राले में बैठक चल रही है और All India Motor Transport Congress के जो प्रतिनिदी है उनके साथ ग्री मंत्राले में बैठक चल रही है ग्रीस अचिफ के साथ वो ये लोग बैठक कर रहे हैं लेकिन बैठक से पहले All India Motor Transport का ये बड़ा बयान है जहां वो कह रहे हैं कि हमने हर्टाल का आपभाहन किया ही नहीं सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि बैठक से पहले All India Motor Transport ने ये बड़ा बयान देते वे कहा है कि हमने तो हर्टाल बुलाई ही नहीं तो आखिरकार हर्टाल किसके आपभाहन पर हुई ये बड़ा सवाल है हर्टाल कब तक खत्म होगी ये सवाल बना हुआ है हर्टाल को लेकर जो कवाइदे की जा रही है उनका असर कब तक देखने को मिलेगा फिलहाल ये बैठर ग्रिस अची को साथ जारी है तो हर्टाल को लेकर हाइद का सक्त रवया देखने को मिला कोट ने हर्टाल खत्म कराने के लिए सरकार को निर्देश दिये हैं जबलपूर हाइद कोट ने ये सक्त रवया दिखाते हुए हर्टाल को तुरंथी खत्म कराने के लिए सरकार को निर्देश दिये हैं ट्रक और बस ड्राइवर्स की हर्टाल के खिलाब यार्चिका यहां लगाए गई थी कोट ने हर्टाल को सरधानिक बताया है साती हर्टाल को खत्म कराने को लेकर सरकार को निर्देश दिये हैं तो ट्रक ड्राइवरों के हर्टाल पर हाइकोट सक्त है हाइकोट ने सरकार से कहा कि आज ही हर्टाल को खत्म कराने के लिए निर्देश दिये कि दौरान सासन भीवर्ट महाद व्यक्ता महोदय उपस्तित हुए तो महाद व्यक्ता महोदय ने न्यादा में स्विकार किया आज अवस्चक बस्तु अधियम इधारा 5 सरकार को पावर है कि आवस्चक बस्तु का सचारू से संचालन हो और सभी दक्तियों को उख्षुवद् सब्सक्राइब करने वाले करने वाले करने के लिए तो एक तरफ कोट भी हरताल को लेकर सकत है तो वही सीम ने भी हरताल पर अधिकारियों के साथ बैठक की बैठक में सबी जिलो की कलेक्टर और स्पी शामिल हुए जरूरी समान की कमी ना हो इस लिहाज से सीम ने अधिकारियों को निर्देश दिये हैं लेटरांस्पोर्टर्स की हरताल पर सीम ने जो बैठक लिए है उसके दस्वीरे आप देख रहे हैं सीम काफी सक्त हैं सीम ने कहा कि किसी भी सामान की दिकत नहीं होनी चाहिए आम जनता को और साथी जो हरताल की नाम पर उत्पात कर रहा है उन पर भी सक्त कारवाई करने के आदेश सीम्री यहां पर दिये हैं तो हर्ताल का असर और हर्ताल को खत्म कराने के जो कारवाई की जा रही है और बातचीत करने के लिए हमारे सायोगी जुड़े हैं भुपाल से प्रशांत कटारे और साथ ही दिली से शंकर आनन जुड़े हैं पहले आप बताए दिली में जो बैठाक हो रहे हैं उसको लेकर क्या अबडेक्ट तमाम जो मसलें उन मसलों पर विस्तार से चर्चा की जा रही हैं और इसके साथ ये बहुत सारे ऐसे मसले हैं जिसको सोसल मीडिया पर या एसूसियसन जो ट्रक एसूसियसन जो हैं या बस एसूसियसन है या ड्राइबर्स की जो अलग से एसूसियसन हैं उनके वीश में जो क अफवाओं का जो बाजार गर्म करने वाले जो लोग हैं बखायदा उन पर नजर रखे जा रही है और खास तोर पर देखे एक सक्षिन की बारे हम जिक्र करना चाहेंगे जैसे एक जो अफवा है वो उसमें कहा जा रहा है सोचल मीडिया पैसी खबरे पहलाई गई कि अगर को उसको कम से कम साथ साल का जो सजा हो सकता है लेकिन साथ साल की जो सजा है यह अईसा कोई प्रावधार नहीं होता है सजा जब आप कोई ऐसे मामलों का अंजाम देता है तो कोड बाद में उस मामले पे फैसला करता है कि क्या हीटरन का मामला है यह नहीं पहला चीज़ दूसरा क्या इस मामले में अधिकतम सजा होनी चाहिए या कम सजा भी दिया जा सकता है तो मतलब भ्रामक सथी ये है कि सबको लग रहा है ट्रक ड्राइवर्स को खासता और पर कि अगर हिटन रन में वो पकड़े गए तो उन्हें पकड़े जाते ही उन पर सीधा सासल की सजा उनको हो जाएगी शंकर एक और बात यहाँ पर समझने चाहूंगे जो बड़ा बयान आया है All India Motor Transport की ओर से की हरताल का आपवाहन हमारी ओर से किया ही नहीं गया उसको लेकर क्या इंपुट है बात वही में कहरा था कि बहुत सारे Association ऐसे हैं उन Association के बीच में कुछ ऐसे लोग हैं जो जान बुझकर इस मामले को बड़ा बनाने की कोशिस करते हैं या गलत तरीके से तत्यों को पेश नामने रगा जाता है जिसके चलते यह मसला इतना बड़ा सा दिख रहा है तो उन तम पर देखा जाता है कि सठकों पर अगर कोई हिट एंड का मामला होता है तो कई बार होता है कि डर के मारे driver दैखने को मिलता है आम लोगों के दवार मुवाइल तो पता चल गया है उसके बाद गाड़ी पीशे खर रहा आ आगे कर रहा है तो यहां पर एक सोची समझ का जा सकता है कि आप जान बुझकर मौके से फरार हो रहा है तो वैसे हालत में अगर आप हस्पताल पहुंचाते हैं तो पहुंचाते हैं तो हो सकता है कि सजा का जो प्रावधान है वो कम हो जाए या अगर आपके एक मेहनत करने से अगर आपके एक पहल करने से अगर किसी के जान बस्ती है या आप जान बचाने का प्यास करते हैं तो निशन तोर पे साजा का प्रावधान कम होगा तो इन तमाम बातों को समझना होगा और इन बातों को समझने के साथ साथ बहुत सारी ऐसी जो बुनियादी बाते हैं जिसको अफ़ाओं का बाजार बना के पेश किया जा रहा है तो उसको समझने क्या हो सकता है यहां पर लोगों को भीड का हिस्सा नहीं बनना है तो इन तमाम मसलों पर जो एक विस्तार से चर्चा पर लेकी जा रही है और चर्चा करने के दारान चर जो उत्पात कर रहा है अरताल के नाम पर उन पर भी सकत कारवाई हो बिलकुल अफ़ाणा दरसल दो मोटों पर फोकस है और फोकस पहला यह कि जो डिलर्स हैं असोसियेशन से उनसे बाचीत करें खासतोर से पहला यह कि जो ट्रक असोसियेशन से जुड़े हुए लोग है उ और दूसरी आवशेक बस्तियों दूसरा जो मोर्चा है बाचीत का वो जो हरताली कर्मचारी है या अब माफ कीजिए का हरताली ड्राइवर हैं उनसे बाचीत करने की कोशिश है ताकि उनसे बाचीत की बाचीत की बाचीत की बाचीत करने की कोशिश है ताकि उनसे बाचीत क कोशिश भी है चुकि किवल मद्य प्रदेश का मसला नहीं है देश भर का मसला है देश भर में ये तस्वीरे नज़र आ रहे हैं लेकिन अलग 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 अस्तर पर कोशिश जा रही हैं मामले को सुल जाने की मुख्य मंत्री उसी मद्य नज़र लगातार अफसरों के स आफ़े जाहिए बिल्कुल आम 95 बटल भी अमासा चुड़े जबलपुर जबावन आप बताएं जबलपुर में आज दिन dwar क्या सुसुति रही हो आपंड़ एक हाइकोट कीै प्रभावित होती दिख रही है जिनकी कीमितें कहीं न कहीं दीरे दीरे बढ़ती जा रही है आज जो है शाम को हाइकोट का जैसे ही आदेश आया कि हरताल खत्म करवाने के लिए हर संभव प्रियास करें सरकार की तरफ से स्पष्टी करन दिया गया कि आज ही हरताल खत्म कराने के लिए पूरी बाचीत की जाएगी जो भी निड़ा होगा वो जनता के हित को ध्यान में रखते हुए फैसला लिया जाएगा उसके बाद जिला प्रिशासन की टीम शेहपुरा इस्थित्र डिपो पहुंची पैट्रोलियम डिपो जहां पर हरताल करने वाले टेंकर चालको और ट्रांस्पोर्टर्स के साथ में बाचीत की और ट्रांस्पोर्टर्स पीछे हटने के लिए तयार नहीं है लेकिन ये जरूर बात सामने आईए कि पैट्रोल डीजल की आपूर्ती कहीं भी बाधित नहीं की गई है जो हरताल करने वाले चालक परीचालक हैं उनकी तरफ से कहा गया कि हमने किसी को भी रोका नहीं है जो आवश्यक वस्तुए हैं उनका परिवहन निरंतर जारी है दाजय लगाया जा सकते हैं कि आवश्यक वस्तुए है तो मिलेगी लेकिन हरताल खत्म करने की अभी तक कहीं से कोई भी इस परष्ट जानकारी सामने नहीं आई जी बहुत शुक्रिया पवन आपका प्रशाज शंकर आप तिरों का ही शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए और जिस तरह से हरताल का असर देखने को मिल रहा है हरताल को खत्म कराने के लिए करदम उठाए जारे हैं की जानकारी हम आपको दे रहें रतलाम की बड़ी खबर आपको बता देते हैं जहां पेट्रोल भराने को लेकर लिमिट टे कर दी गई है तो आप 500 रुपे तक कही पेट्रोल भरवा सकते हैं और अगर आपके पास 4 विलर है तो 1500 रुपे की लिमिट 4 विलर चालकों के लिए है कलेक्टर नहीं आदेश चार रहे कियेगैं कलेक्टर की ओर से कि अगर आपके पास 2 विलर है तो आप 500 रुपे तक कही पेट्रोल भरवा सकते हैं उतनी लिमिट आपके लिए फिक्स की गई है और अगर आपके लिमिट रखी गई है 1500 रुप believe ता कि हर किसी को ही पेट्रोल बल सके किसी के ये नहीं कि एक लीटर भी नहीं मिल पा रहा है इसी को देखते हुए ये कदम रतला में प्रशासन की ओर से उठाया गया है कलेक्टर नहीं यादेश जारी किये है तो चार पहिया वाहन के लिए 1500 की लिमिट है दो पहिये के लिए 500 की लिमिट है अलग-अलग लिमिट यहां पर लिमिट का स्लाव रखा गया है और अब बात करते हैं मुखिवन